आज वीडियो का टॉपिक है फेज ग्लो टिप्स तो लेस्ट टार्ट दे वीडियो ग्लो ग्लो टिप्स नंबर वान पिये परियाप्त पानी क्योंकि पानी सिर्फ आपको यल्दी नहीं रखता बलके आपकी स्कीन भी ग्लो करती है दरसल जब आप परियाप्त मातना पानी पीते हैं तो इससे शरीफ की भीतर मुझूद विशाक्त पतार का बहार निकल जाते हैं और इससे आपकी स्कीन भी डमक में अलगती है इसलिए आप दीन में 7-8 लिटर रोजाना पानी पीए ये मेरी आप उसे कुजारी से टीप नंबर टू है हेल्दी डाइट ले क्योंकि कहते हैं कि आपकी स्क्रीम आपकी इनर हेल्द का आईना होता है जब आप भीतर से हेल्दी होते हैं तो उसका असर आपकी स्कीम पर ब्याता है इसलिए ग्रोप पानी के लिए आपकी क्रीम के बजाए हेल्दी डाइट अपनी डाइट में पोश्चक कत्व का अड़ करें जैसे खास्तर में ओमेगा फेट एसीड विटेमिन सी को फाइबर यूपत आहार लें इसलिए अतिरिक के शरीर में विटेमिन लेने की ज़रूरत नहीं होगी तो एक मल्टी विटेमिन की गोली आती है वह आप ले सकते हैं म सुनने में बहुत अजिब लगेगा लेकिन वर्टाउट भी आपके स्kaim पाने के लिए भूँत फाइदे मन्न होता है दरसाल जब आप वर्टाउट करते हैं तो इसे स्कीन पर blood circulation भीतर होता है ? क्योंकि संस्क्रीन बहुत जरूरी होता है कि सुन्सक्रीन बहुत जरूरी ह से पहले लगाना क्योंकि वह सुरिय के कीना होती इस को उस से अपने स्कीन को प्रोटेक करता है वह जो्ब्र होता है संस्क्रीन का वह पुरने अल्टर होइलेट क्योंने होती vert अपने प्रोटेक करता है एक नमर फाइए अवोड क्रेट एंड यूज हेल्दी होमेड बैक क्योंकि हेल्दी लाइपस्टाइब अपनाने के लिए अतिरिक्त कुछ घरुली फेस पैक के जरिये भी आप स्किंग ग्लो कर सकते हैं जैसे आदा चमज हंदी पाउडर लेकि उसम स्पून बेसन मिक्स करें और आप इसमें पानी या दूद की मदद से एक फाइन फेस बनाईए अब आप इस पे आपनी चेरे पे लगाईए 15-20 मिनिट तब अंत में पानी की मदद से साफ कर दिए इसे वीडियो अचल लगे तू लाइक करो शेर करो सब्स्राइब करो आप सब्सक्राइब नहीं करते यार वो बटन को फोड़ दो यार सपोर्ट को यार भाई को